किसान के लिए लगबग तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्चाता है रहबेट्स प्लस केजिज यह से केज बने होते हैं फिडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटर स्निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई ज्यादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्चाता है लाख से लाख वीश जार के आसपास लगबग चार सड तो हैं हर पिंतालिश जन में उसको सडे तीन सो बच्चा वह निकालती है हमारी एवरेज के इसाब से एक फिमेल से लगबग पांच बच्चों की एवरेज निकलती है इंटू सेवंटी करते हैं तो लगबग सड़े तीन सो बेबी उसका निकलता है सब्सक्राइब इन में बिकने के वो लाइक होता है लगबग पोने 2-2 kg का उसका वजन हो जाता है जो कि मार्किट में लगबग 1,40,000 के आसपास का सेल होता है वो हमारे हिसाब से जो हम किसान को एगरिमेंट देते हैं लगबग हर 45 जन में उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है एक लाग 40,000 के किसान को लगबग 25,000 का महीने का एक आवरेज हम निकाल के देते हैं कि डेफिनेट उसको प्रोफिट आता है क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का रहता है पूरा लाइन इधर में सर मेल का रहता है सोरज निकलने से पहले हम एक अच्छा टाइम बानते हैं क्रोसिंग के लिए जैसे कि ये फिमेल जो होता है तो फिमेल को उठा के हमें मेल के डोर में हमें डालना पड़ता है म सब्सक्राइब के लिए एक टाइम तो हम हराचारा डालते हैं सभी रैबिट्स को जैसे की बर्सीम हो गया जीजका हो गया सेकेंड एक एजूलूशन करके ग्रास आता है रैबिट के लिए वह काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हराचारा हम बोलते हैं उसको दाने मे जैसे नॉर्मल दाना होता है तो घर पे ग्रेंड हो जाता है कि जैसे मक्का हो गया सोवाबिन का खल हो गया सर्शो का खल हो गया अपना गेहूं का चोकर हो जाता है जाओं हो जाता है तो ये राइस पोलिस जैसे हो गया फैट के लिए ये सब चिजे हम मिलाते हैं और दाने में डालते हैं इसका एक तो कोश्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक रुपे के जी के अंदर में यह सब आ जाता है कि अच्छा एक तो हम मीट के लिए भी सको सेल करते हैं पलस जैसे गौर्मिट के लिए हम सब्सक्राइब को सप्लाई करते हैं जितने अपना यूनिस्टी जोती है अग्रिकल्च उनिस्टी होती है वेक्शिन डिपार्टमेंट होते हैं उन में दौायों के लिए हम इसको इसका जो मीट जो होता है इसके अंदर केस्ट्रोल जो है वो जीरो परसेंट होता है जैसे पोल्ट्री को भी हम कमपेरिजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डिजी जोती है रैबेट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बेमारी नहीं है पलस जो फैट है रैबेट मीट के अंदर कोई फैट नहीं है जो हार्ट पेशेंट है उसके लिए मेट इसका काफी अच्छा माना गया है सब देखिए दोनों चीज मैंने इसमें देखी है कंप्यूटर एजुकेशन में और फार्मिंग में भी फार्मिंग में रैबेट फार्मिंग में मुझे काफी अच्छा लगा पलस प्रोफिटेवल भी मेरे को ये बिजनस उससे कहीं जादा गुना अच्छा लगा मैं समीन भी अपना परचेज किया है कुछ गाड़ी भी मैंने जोड़ा है सहर में मैंने मकान भी लिया है तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रैबिट फार्मिंग से किया है